दोस्तों instagram पर न्यू अपडेट आने के बाद काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम लोगों को फेस करनी पड़ रही है और कभी किसी ऑप्शन की ज़रूरत पड़ती है लोगों को, कभी किसी ऑप्शन की ज़रूरत पड़ती है और ऑप्शंस इधर से उधर होने के कारण लोगों को मिल नहीं रहे हैं। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको instagram अकाउंट में अपडेट आने के बाद एक्टिविटी स्टेटस शो नहीं हो रहा है, मतलब आप किसी को ऑनलाइन दिख रहे हैं नहीं दिख रहे हैं, आपको पता ही नहीं है, लोग आपके एक्टिविटी स्टेटस को देख रहे हैं, मतलब आपका लास्ट सीन वगैरह आप ऑनलाइन है या नहीं है, सब कुछ आपके चेक कर रहे हैं और आपको पता ही नहीं है। और आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जो एक्टिविटी स्टेटस का ऑप्शन है वो आपको कहां पर देखने के लिए मिलेगा न्यू सेटिंग्स में, मतलब जो न्यू अपडेट हुआ है उसके बाद। तो काफ़ी सिंपल सी वीडियो, बस वीडियो को एंड तक देख लेना और काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको आज की वीडियो से। और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको दिखाता हूं जो एक्टिविटी स्टेटस ऑन ऑफ करने का ऑप्शन है वो कहां पर आपको मिलेगा instagram में न्यू अपडेट आने के बाद। तो यहाँ पर मैंने मोबाइल की स्क्रीन सामने शेयर कर दी है। सबसे पहले आपको instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। instagram एप्लीकेशन ओपन कर लिया और यहाँ पर मेरा ये न्यू वाला अकाउंट जहाँ पर अपडेट मिला है, आपको वाली सेटिंग दिखा देता हूँ। ये दूसरे अकाउंट में है, तो ये दूसरा अकाउंट मैंने लॉगिन कर लिया है जहाँ पर मुझे न्यू अपडेट मिल गया है, मतलब यहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल गया है। प्रोफाइल वाला आइकन पर क्लिक करते हैं और ऊपर थ्री लाइन्स पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल रहा है। आपको भी इसी तरह का ऑप्शन मिल रहा होगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का। तो ओल्ड अपडेट में तो आपको पता ही होगा, मतलब जो ओल्ड वर्जन था उसमें कहाँ पर ऑप्शन है। फिलहाल नए अपडेट की बात कर रहे हैं जहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन है। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको इसका ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। अगर आपने चेक किया होगा काफ़ी सारे ऑप्शन है यहाँ पर। अब आपको क्या है, धीरे धीरे स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है, यहाँ पर नीचे आते जाना है। यहाँ पर आपको इनमें एक ऑप्शन दिखेगा मैसेजेस एंड स्टोरी रिप्लाईज का। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी मतलब लगेगा ही नहीं कि भाई ये इसमें भी ऑप्शन हो सकता है कोई, क्योंकि यहाँ पर मैसेज है एंड स्टोरी रिप्लाईज है। तो यहाँ पर इस तरह के ऑप्शन आपको मिलेंगे। लेकिन जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहीं पर instagram ने ऑप्शन दिया है शो एक्टिविटी स्टेटस का। तो यहाँ पर लिखा हुआ है who can see you are online, आप ऑनलाइन है तब कौन कौन आपके एक्टिविटी स्टेटस को देख सकता है, मतलब आपका लास्ट सीन वगैरह आप ऑनलाइन है कौन देख सकता है, इसको आप हाइड कर सकते हैं, मतलब ऑन ऑफ कर सकते हैं। इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं शो एक्टिविटी स्टेटस, मैंने इसको मतलब ऑफ किया हुआ है, यानी मेरा एक्टिविटी स्टेटस है जो लोगों को मैं नहीं दिखाना चाहता हूँ, इसको मैंने पहले ही ऑफ किया हुआ है। अगर आप इसको ऑफ रखेंगे यहाँ से तो आप अगर ऑनलाइन आते हैं तो लोगों को किसी को भी शो नहीं होगा। अगर तो अगर आप इसको ऑन कर देंगे, मतलब इसको यहाँ से इनेबल कर देंगे, तो इसका मतलब यह है कि शो एक्टिविटी स्टेटस, आप अपने एक्टिविटी स्टेटस को शो करना चाहते हैं लोगों के साथ, तो इसको ऑन करने के बाद आप सभी को ऑनलाइन दिखेंगे, आपका लास्ट सीन वगैरह सब कुछ आप सभी को दिखेंगे, जो आपके फॉलोअर्स वगैरह सबको आप मतलब ऑनलाइन दिखेंगे। जब भी आप ऑनलाइन आते हैं सभी को पता चल जाएगा आप ऑनलाइन हैं। अगर जैसे ही आप इसको ऑफ कर देंगे तो आप किसी को भी नहीं दिखेंगे। यहाँ पर हमने शो एक्टिविटी स्टेटस को ऑफ कर दिया है, यानी आप ऑनलाइन कब आए कब गए कब ऑनलाइन है, जैसे इस टाइम में ऑनलाइन हो तो किसी को भी ऑनलाइन नहीं दिखूंगा। मतलब अपना स्टेटस मैंने यहाँ पर एक्टिविटी स्टेटस को पूरा हाइड कर दिया है, किसी को भी पता नहीं चलेगा मैं कब ऑनलाइन आया कब ऑफलाइन हुआ।
लेकिन इसमें एक चीज़ की कमी है बस, अगर आप किसी को ऑनलाइन नहीं दिखेंगे तो आप भी किसी को ऑनलाइन नहीं देख पाएंगे, क्योंकि अगर आप ऑनलाइन हैं, अब अगर इसको ऑन करते हैं तो आपका स्टेटस यहाँ पर शो हो जाने लग जाएगा लोगों को, आप भी सभी को ऑनलाइन देख पाएंगे। लेकिन जैसे आप इसको ऑफ करते हैं, मतलब मैं किसी को ऑनलाइन नहीं दिखना चाहता, तो आप भी किसी को ऑनलाइन नहीं दिख पाएंगे। मतलब दोनों तरफ आपकी सेटिंग्स ऑटोमेटिक यहाँ पर यही रहेगी, आप किसी को ऑनलाइन नहीं दिखेंगे तो आप भी किसी को ऑनलाइन नहीं देख पाएंगे। तो बहुत सारे लोग हैं जिनको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा होगा और आज की वीडियो देखने के बाद कंप्लीटली आपको सॉल्यूशन मिल गया होगा, आपको ये ऑप्शन मिल गया होगा। और किन किन लोगों को आज की वीडियो देखने से हेल्प मिली है मुझे comment करके जरूर बताना। किन किन लोगों को किसी ऑप्शन में अगर प्रॉब्लम आ रही है और वो ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो भी मुझे comment कर देना, मैं उस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। अगर आपको ये न्यू अपडेट आने के बाद कोई ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है, मतलब काफ़ी सर्च कर लिया आपने, कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो मुझे ज़रूर comment करके बताना, मैं इस पर आपकी ज़रूर हेल्प करूंगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।